ग्वालियर के पडोसी सहर मुरेना के सिटी कोतवाली इलाका इस्थित ग्याने सुरी आस्रम में रह रही तीन लड़कियां सोमवार दोपहर अचानक गायव हो गई लड़कियों के गायव होने का पता चलते ही आस्रम प्रबंधन ने इसकी शिकायत पुलिस से की पुलिस ने गुमसुदगी दर्ज कर उनकी तलास सुरू की तो एक लापता का मोबाइल आन मिला मोबाइल की लोकेशन मुरेना गौलियर के बौडर पर बसे बदनापुरा गाउं के पास मिली बदनापुरा की लोकेशन आते ही मुरैना पुलिस अलर्ट हो गई यह गौलियर का बदनाम गाउं है यहां पहले भी बाहर की लड़कियां और लापता लड़कियों की खरीद फरोक्त के केस सामने आ चुके हैं यहां बेडिया समाच के लोग रहते हैं गाउं में जब भी पुलिस जाती है तो विरोध का सामना करना पढ़ता है कई बार पथराव भी किया जाता है मुरैना के सिटी कोटवाली थाना पुलिस की एक टीम मंगलवार को गौलियर के पुरानी च्छावनी थाना इस्थित बदनापुरा गाउं पहुँची मुरैना पुलिस ने जैसे ही गाउं के एंट्री गेट पर कदम रखा तो विरोध का सामना करना पढ़ा वहां लोगों ने पत्थराओ कर मुरैना पुलिस की टीम को खदेड दिया खदेडे जाने के बाद मुरैना पुलिस ने गौलियर पुरानी च्छावनी पुलिस से मदद मागी और पूरे मामले से अफगत कराया जिसके बाद फोर्स के साथ गौलियर पुलिस के साथ वापस बदनापुरा लोटी और च्छान बीन की पर पुलिस को बच्चिया नहीं मिली जबकि पुलिस को यहां की लोकेशन मिली थी आस्रम से लापता हुई तीनों लड़कियों की उम्र 19 से 21 साल के बीच है यह साल 2021 में मुरैना के स्टेसन रोड पर चाइड लाइन को मिली थी तब इनके बदनापुरा में वैश्या वृति का खुलासा हुआ था यह वही रहती थी इसके बाद बाल कल्यान समित के सामने पेश किया गया था जहां से तीनों लड़कियों को मुरैना के ग्याने सुरी आस्रम में भेजा गया था गौालियर के पुरानी चावनी इस्थित बदनापुरा हमेशा से कम उम्र की लड़कियों की खरीद फरोक्त के लिए बदनाम है पुलिस को यहां कभी भी दविस में कोई भी लड़की नहीं मिली दविस दे ने पहुची पुलिस पर पत्थराओ वा हमला सामान निबात है CSP रवी भदारिया ने बताया कि मुरैना किसे कुछ लड़कियां लापता हुई है मुरैना पुलिस को आसंका थी वे यहां हो सकती है इसी सिलसिले में पुलिस ने दविस दी थी लेकिन ऐसा कुछ नहीं मिला अन्यवल भेजा गया था किन्तु वह लड़कियां दस्तियाब नहीं है